NCISM के बाद बहुत सारे नए रूल्स आने लगे हैं, बीएमएस में बहुत सारे रूल्स बनने लगे हैं और अब एक नया एग्जाम आया नेक्स्ट। अब इस पे बहुत डिबेट चल रही है कि नेक्स्ट को BOYCOTT करना चाहिए, नेक्स्ट बहुत अच्छा है या क्या है। आज मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा कि नेक्स्ट के क्या बेनिफिट्स हैं और क्या उसकी गलत चीजें हैं। तो हम उसके गुड और बैड पॉइंट्स के बारे में जानेंगे। तो इस वीडियो को एंड तक देखें और अपना ओपिनियन जरूर शेयर करेंगे नीचे कमेंट बॉक्स में। Hello everyone, welcome to Tulsi Ayurveda. I am doctor Ankit Agarwal. अभी जो बीएमएस में एक latest news जो चल रही है, कुछ ना कुछ अपडेट आते रहते हैं, नई नई चीजें चलती रहती हैं। एक एक्सपेरिमेंटल सी चीज चल रही है कि हर साल कुछ ना कुछ एक नया रूल आता है, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स को भी काफी प्रॉब्लम होती है और मैनेजमेंट में भी बहुत सारी चीजें चेंज होने लगती है जो ढंग से पूरी हो नहीं पाती। अभी बेसिक ये बताया जा रहा है कि जो नेक्स्ट का एग्जाम होगा 2025 में होगा, जो अभी तक का रूल है, और उसमें जो भी बैचेस पास आउट करेंगे 25 में, जिनके इंटर्नशिप 25 में कंप्लीट होगी, उनको इंटर्नशिप के बाद वो एग्जाम देना होगा। अभी नेक्स्ट का एग्जाम है क्या? नेक्स्ट का एग्जाम ये है कि जो भी स्टूडेंट आप बीएमएस कंप्लीट करने के बाद जैसे ही इंटर्नशिप कंप्लीट करेंगे तो आपकी नॉलेज को टेस्ट करने के लिए ये एग्जाम करा जाएगा। अब बैड पॉइंट्स इसके है क्या? सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि बीएमएस के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं, किसी का भी एक टाइम फ्रेम नहीं है। साढ़े चार साल का कोर्स है, एक साल की इंटर्नशिप है, पर साढ़े पांच साल में कोई भी बीएमएस कंप्लीट ही नहीं कर रहा है। किसी की छह साल में हो रही है, किसी की सात साल में, किसी के आठ साल में भी बीएमएस कंप्लीट हो रही है। जब एक क्राइटेरिया ही नहीं है तो एक कॉमन एग्जाम का मतलब ही क्या हुआ? क्योंकि इतना ज्यादा टाइम कॉलेज में वेस्ट हो जाता है, उसके बाद फिर से आपको वेट करना है एग्जाम का, और हर छह महीने में ये next exam का होगा, तो आपको पासिंग करना उसको जरूरी है, उसके बिना आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये आती है। सेकेंड प्रॉब्लम ये आती है कि इसके अंदर जो बच्चा इतने टाइम से एक ही बैच में है या बार बार डिले हो रहा है या कोई भी प्रॉब्लम हो रही है, बैक के एग्जाम में कोई भी प्रॉब्लम है, उसके बाद इंटर्नशिप कंप्लीट करता है, इंटर्नशिप के टाइम बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता, क्योंकि स्टूडेंट को एक वही टाइम मिलता है सीखने का जिसमें वो जितनी भी चीजें वो कॉलेज में नहीं सीख पाया वो अपनी इंटर्नशिप में करता है, पर उसके साथ पढ़ने का टाइम नहीं मिलता। और नेक्स्ट के एग्जाम में पूरा सिलेबस आएगा, first year to final year आपका कंप्लीट सिलेबस आएगा। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। थर्ड प्रॉब्लम ये है कि साल में दो बार एग्जाम होगा और जो टाइम फ्रेम अभी इसके रखे गए हैं वो बीएमएस के करिकुलम से मैच ही नहीं करते। तो आप काफी स्टूडेंट ऐसे होंगे जिस कॉलेज में अगर मान लीजिए अप्रैल में एग्जाम हो रहा है और उनके जून में एग्जाम हो रहे हैं कॉलेज के, तो वो अपना एग्जाम कंप्लीट करके उनको चार पांच महीने छह महीना वेट करना पड़ेगा, तब जाके वो अपना ये एग्जाम दे पाएंगे। बहुत स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो बीएमएस करने के बाद ये नहीं चाहते कि हमें पीजी करना है या कोई आगे प्रिपरेशन करनी है, वो सेटिस्फाइड है बीएमएस से, पर उनको भी पूरा बीएमएस का सिलेबस पढ़ना पड़ेगा। उन स्टूडेंट्स के लिए इजी जरूर हो जाएगा जो पीजी की तैयारी कर रहे हैं, बट बाकी स्टूडेंट्स के लिए बड़ी प्रॉब्लम आएगी। पॉइंट्स हैं जिस कारण से NCISM ये चाहता है करिकुलम में लाना, वो ये है कि वो ये चाहते हैं कि हर स्टूडेंट जो बीएमएस से निकल रहा है, बीएमएस के कॉलेजेस इतने ज्यादा, इतना सैचुरेशन हो गया है कि उसमें से जो सिलेक्टिव स्टूडेंट्स हैं उनको निकालना जरूरी है, उनको बाइफिकेट करना जरूरी है कि कितने स्टूडेंट्स हैं और कितने अच्छे उन्होंने ढंग से पढ़ाई करी है। तो इसलिए एक पर्टिकुलर एक एग्जाम क्रिएट किया गया कि सारे बच्चे एक एग्जाम दें, एक एग्जाम देके जो पास आउट करेगा उसको रजिस्ट्रेशन है, ताकि जो भी सोसाइटी में जो भी बीएमएस डॉक्टर्स रहें वो क्रीम लेवल पे रहे और वो अच्छे से काम करने वाले रहे। तो ये चीज एक क्राइटेरिया रखा गया था। इससे बेनिफिट ये भी हो सकता है कि जो क्वालिटी ऑफ Ayurveda एजुकेशन है वो ज्यादा बेटर होगी। कॉलेजेस जो हैं अगर स्टूडेंट पास आउट नहीं करेंगे तो उसी कॉलेज में लैक करेंगे, तो कॉलेज भी थोड़ा सा अपनी एजुकेशन लेवल, इंस्टीट्यूशनल लेवल पे उसको इंप्रूव करेगा। स्टूडेंट स्टडीज के लिए और प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए ज्यादा फोकस्ड रहेंगे। बट ये जो नेक्स्ट का एग्जाम है ये थ्योरेटिकल ज्यादा होने वाला है, क्योंकि first year to final year है, प्रैक्टिकल बेस्ड अगर फाइनल ईयर का एग्जाम होता है वो बिल्कुल अलग चीज है, वो चीज नहीं है। अभी एग्जाम का बहुत ज्यादा क्राइटेरिया मालूम नहीं है कि कैसे ये होने वाला है। 25 में बोला गया है, कई सारे स्टेट में तो ऐसा है कि 18 बैच का ही इंटर्नशिप 25 में कंप्लीट होगी और कहीं जगह तो 21 बैच से हो रही है जो कि नए कोर्स के अकॉर्डिंग है। तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, अगर इतने सारे स्टूडेंट एक साथ एक ही साल में निकलेंगे तो बहुत बड़ी दिक्कत होने वाली है और बहुत सारे प्रॉब्लम्स आने वाली हैं। बहुत ज्यादा बीएमएस एजुकेशन में और बीएमएस का सेक्टर में, Ayurveda के सेक्टर में बहुत ज्यादा लैग होने वाला है। तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे जरूर बताएं कि आप किस फेवर में हैं, नेक्स्ट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग हम उस पर बात करेंगे और उस पर आगे हम कंटिन्यू करेंगे कैसे इस चीज को मैनेज किया जाए। Thank you.